सो वेलकम बैक. आज के लेक्चर्स में हम लोग आगे ट्रिगो कंटिन्यू करने वाले हैं। लास्ट लेक्चर में हमने 3.1 कंप्लीट किया था। आज के लेक्चर्स में हम लोग 3.2 के कॉन्सेप्ट्स और 3.2 एक्सरसाइज के कुछ सम सॉल्व करेंगे। सो, आगे बढ़ते हैं। सो लास्ट लेक्चर्स का जो भी कॉन्सेप्ट था उसमें हमने जनरल सॉल्यूशन पढ़ा और वहाँ पे प्रिंसिपल सॉल्यूशन पढ़ा था। उसके बाद में जो नेक्स्ट एक्सरसाइज के लिए है, फर्स्ट कॉन्सेप्ट है यहाँ पे स्टूडेंट्स आप लोगों को पोलार कोऑर्डिनेट्स। ये पोलार कोऑर्डिनेट होता क्या है? जो पोलार कोऑर्डिनेट होता है इसमें हम लोग क्या करते हैं ना, एक मतलब जैसे पॉइंट को हम लोग पोजीशन कैलकुलेट करते थे, जैसे कोई भी पॉइंट दिया है 3 और 4 दिया है तो हम उसको फर्स्ट क्वाड्रेंट में प्लॉट कर सकते हैं ग्राफ में। सो, वैसे ही पोलार कोऑर्डिनेट्स में भी यहाँ पे पॉइंट दिए रहेगा, मतलब डिस्टेंस दिया होता है और एंगल दिया होता है, उससे हम लोग पॉइंट को प्लेन में यहाँ पे रिप्रेजेंट करते हैं। सो, सबसे पहले पोलार कोऑर्डिनेट को समझने के लिए हम एक प्लेन में एक फिक्स्ड पॉइंट कंसीडर करते हैं। क्या है ये फिक्स्ड पॉइंट जिसका नाम ओ है। ओ क्या है? फिक्स्ड पॉइंट है। ओके, और ना हम यहाँ पे क्या करते हैं, एक रे कंसीडर करते हैं जो कि फिक्स्ड रे है। तो अभी तक हमने यहाँ पे एक रे कंसीडर किया फिक्स्ड और एक फिक्स्ड पॉइंट कंसीडर किया। सो हम लोग यहाँ पे लिखते हैं पहले let O be the fixed point in the plane. ठीक है, तो हमने O को क्या कंसीडर किया, ये एक फिक्स्ड पॉइंट है। ओके, उसके बाद में OX जो हमारा है ये क्या है, एक फिक्स्ड रे है। And let OX be the fixed ray, be the fixed ray. अब उसके बाद में स्टूडेंट्स यहाँ पे क्या ध्यान देना है हमें कि हम ना OX को हम एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करते हैं। सो, अगर हम OX को एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करेंगे, देखो समझ लो हमने यहाँ तक रोटेट किया, इसको हमने यहाँ तक रोटेट किया और जो नया पोजीशन मिलेगा वो हम लोग समझ कंसीडर करते हैं वो हमें यहाँ पे मिल गया।
और इस पॉइंट का नाम हमने, इस रे का नाम हमने P consider कर लिया, OP। Let point, let P, sorry, let P be the any point in the plane. Okay, तो यहाँ पे हमने सारे पॉइंट्स, सॉरी, सारे डायग्राम में यहाँ पे जो जो टर्म्स है वो हमने डिफाइन कर दिया। सो, अब यहाँ पे स्टूडेंट्स जो O होता है ना उसको हम लोग फिक्स्ड पॉइंट तो बोलते ही हैं, बट इसका और एक नाम है पोल, जिसको हम लोग बोलते हैं। फिक्स्ड पॉइंट को क्या बोला जाता है? पोल। तो यहाँ पे हम लोग नेक्स्ट पॉइंट में लिखेंगे O is called pole. O को हम क्या बोलते हैं? पोल बोलते हैं। और ओ एक्स जो होता है वो पोलार एक्सिस होता है। ये कौन सा एक्सिस होता है? Polar axis. And O X is called polar axis. अच्छा, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये जो रोटेशन होता है ना वो कैसे होता है? एंटी क्लॉकवाइज सेंस में होता है। सो एंटी क्लॉकवाइज सेंस में मतलब कैसा? एक्स, ओ और फिर पी, तो इनके बीच का ये जो यहाँ पे एरो के लिए ये हमने जो यहाँ पे डायरेक्शन दिया है वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में यहाँ पे कुछ एंगल फॉर्म होता है। सो एंगल के लिए हम यहाँ पे क्या कंसीडर करते हैं? थीटा। क्या कंसीडर करते हैं यहाँ पे? Theta. So let measure of angle X O P is equals to theta. ये क्या बना? थीटा। अब उसके बाद में ये फिक्स्ड पॉइंट से लेके ये प्लेन तक का जो डिस्टेंस होगा स्टूडेंट्स उसको हम आर कंसीडर करते हैं। क्या कंसीडर करते हैं? आर। तो ये जो पॉइंट पी का लोकेशन हो जाएगा, जो पॉइंट पी का पोजीशन हो जाएगा, सो उसमें हम पहले डिस्टेंस लिखते हैं। क्या लिखते हैं उसमें? डिस्टेंस, और जितना एंगल फॉर्म हुआ होता है वो हम लोग लिखते हैं यहाँ पे थीटा। ठीक है, सो ओपी का डिस्टेंस क्या है? ओपी का डिस्टेंस यहाँ पे हमने क्या कंसीडर किया? आर कंसीडर किया। ठीक है, लेंथ ऑफ ओपी जो है वो हमारा आर है, और जो एंगल फॉर्म हुआ वो स्टूडेंट्स कितना है यहाँ पे? थीटा हो गया। ओके, अब उसके बाद में फिक्स्ड रे कौन है? ओ एक्स है, उसी को हम क्या बोलते हैं? पोलार एक्सिस बोलते हैं। ओपी के बीच में एंगल, ओपी और ओ एक्स के बीच में जो एंगल बना उसको हमने थीटा से रिप्रेजेंट किया, और पी का जो कोऑर्डिनेट होता है वो क्या होगा? आर होगा, और क्या होगा? थीटा। सो हम लोग नेक्स्ट लाइन, लाइन में यहाँ पे लिखेंगे P is equals to R comma theta determines The point P, the point P in the plane, ठीक है। तो ये जो हमारा आर और थीटा के टर्म्स में ये हमें जो कोऑर्डिनेट मिला, इसी को हम क्या बोलते हैं यहाँ पे स्टूडेंट्स, पोलार कोऑर्डिनेट बोलते हैं। ये हमें कैसे प्लॉट करना होता है, हमें टेक्स्ट बुक में कहीं पे भी पोलार कोऑर्डिनेट के लिए मतलब कैसे सिर्फ और सिर्फ ये कोऑर्डिनेट कैलकुलेट करने के लिए आता है, इसको प्लॉट करने के लिए क्वेश्चंस नहीं आते हैं। अब जैसे कि समझ लो हमें पॉइंट है 5 और 45 दिया गया है, P के लिए जो यहाँ पे पॉइंट है वो क्या दिया गया है, 5 है और 45 है। सो स्टूडेंट्स यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले ना P के लिए जो एंगल है वो फॉर्म कर लेते हैं। P के लिए अगर आप देखेंगे, पहले हम एक फिक्स्ड रे यहाँ पे बना लेते हैं। फिक्स्ड रे हमारा क्या है, ओ एक्स है, ठीक है। अच्छा, एंगल कितना फॉर्म हुआ है, forty degree, 45 degree. सो 45 डिग्री जो है समझ लो कुछ ऐसे बन गया, ये एंगल कितना बन गया यहाँ पे, 45 डिग्री। ओके, सो ये 45 डिग्री हो गया। बट इसका जो डिस्टेंस है फिक्स्ड पॉइंट से वो कितना यूनिट है, 5 यूनिट है। सो आपको यहाँ से मेजर करना है 5 यूनिट डिस्टेंस। सो स्टूडेंट्स यहाँ से यहाँ तक समझ लो यूनिट जो है डिस्टेंस वो कितना है, 5 है। सो इसका जो कोऑर्डिनेट हो जाएगा 5 और 45 था ना, तो ये लोकेट हो गया, ठीक है। तो ये ऐसे हम लोग इससे पॉइंट P का पोजीशन हम कैलकुलेट कर सकते हैं। ओके, सो पोलार कोऑर्डिनेट्स में आर होता है और क्या होता है, थीटा होता है। आर क्या होता है, distance of a point from the fixed point. Okay, और जो यहाँ पे थीटा होता है वो क्या होता है, measure of angle X O P होता है। ओके, तो यहाँ पे जितने भी टर्म्स थे मैंने वो डिफाइन कर दिया है सब। ओ हमारा पोल है, ओ एक्स क्या है, पोलार एक्सिस है, ओ पी जो है ये distance of distance of a point P from the origin भी आप बोल सकते हो, ठीक है। तो पोलार कोऑर्डिनेट और हमने लोअर स्टैंडर्ड में पढ़ा है कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स। कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स क्या होता है, एक्स और वाई होता है। सो अब उनके बीच में हम रिलेशन देखते हैं, पोलार कोऑर्डिनेट्स और कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स के बीच में स्टूडेंट्स हम रिलेशन देखते हैं। ओके, सो नेक्स्ट टॉपिक है इसमें relation between, relation between polar coordinates, relation between polar coordinates and Cartesian coordinates. तो हेडिंग हमारा है relation between Cartesian coordinates and polar coordinates. Cartesian coordinates के बारे में हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स जो होता है वो हमारा क्या होता है, एक्स और वाई होता है, और पोलर कोऑर्डिनेट हमने पहले देखा, अभी यहाँ पे क्या होता है वो आर और थीटा होता है। सो स्टूडेंट्स, हम पहले पोलर कोऑर्डिनेट और कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स ये दोनों भी, दोनों भी पॉइंट्स जो है वो एक ही डायग्राम में आने चाहिए। हम ऐसा पहले एक डायग्राम ड्रॉ करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं एक यहाँ पे X and Y axis draw कर रहा हूँ, ठीक है। कोऑर्डिनेट एक्सिस मैंने ड्रॉ किया एक्स और वाई। सो ये हमारा कोऑर्डिनेट एक्सिस एक्स और ये वाई बन गया, ओके। तो अब हमें यहाँ पे क्या करना है, ये हमें पता है कि ये कौन है, हमारा ओरिजिन है। कार्टेशियन कोऑर्डिनेट क्या होता है, एक्स और वाई होता है, और जो पोलर कोऑर्डिनेट होता है वो क्या होता है, आर और थीटा होता है। तो हमने एक ऐसा कोऑर्डिनेट एक्सिस बनाया जिसमें एक्स है और क्या है, वाई है। अब उसके बाद में हम कहीं पे भी एक पॉइंट पी कंसीडर करते हैं, समझ लो पॉइंट पी यहाँ पे है जिसका कोऑर्डिनेट कार्टेशियन कोऑर्डिनेट एक्स है और क्या है, वाई है। पॉइंट पी का कार्टेशियन कोऑर्डिनेट जो है वो क्या है, एक्स और वाई है। आप देखोगे अगर आप लोग, तो अगर हम इसको ज्वाइन करते हैं, इसको अगर हम ओरिजिन से ज्वाइन करते हैं तो देखो ये कैसे डायग्राम बन जाएगा। ओ पी को अगर हम ज्वाइन कर रहे हैं, ओ पी को हमने ज्वाइन कर दिया और पी से हम परपेंडिकुलर एक ड्रॉ कर रहे हैं एक्स एक्सिस पे, ये क्या होगा, परपेंडिकुलर। इसका नाम हम दे देते हैं यहाँ पे एम, ठीक है। और ये आप डॉटेड लाइन से या फिर ऐसे डायरेक्ट हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं, ओके। सो उसके बाद में अगर हमें पता है कि ये हमारा ओरिजिन है जो जिसका कोऑर्डिनेट ज़ीरो कॉमा ज़ीरो है, तो देखो P का जो x coordinate है, P का हमारा x coordinate क्या है, x है। इसका मतलब जब ये पॉइंट का ओ एम से यहाँ पे डिस्टेंस कितना है, x है, तो O से M का डिस्टेंस भी कितना हो जाएगा, x हो जाएगा।
ओ एम का डिस्टेंस कितना होगा, एक्स हो जाएगा। ओके, अच्छा ये इसका हाइट कितना है, ये हाइट क्या है, वाई है। सो जब इसका हाइट वाई है तो इसका भी हाइट कितना हो जाएगा, वाई हो जाएगा। सो यहाँ पे पी टू एम का डिस्टेंस जो होगा वो स्टूडेंट्स क्या हो जाएगा, वाई। ओके, और प्रीवियस डायग्राम में हमने देखा था कि जो एंगल फॉर्म होता है वो कैसे होता है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। सो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में देखो यहाँ पे, यहाँ पे ये एंगल बन जाएगा जो कि क्या होगा, थीटा। ठीक है, और उसके बाद में फिक्स्ड पॉइंट से पॉइंट पी का डिस्टेंस हम उसको आर कंसीडर करते थे। क्या कंसीडर करते थे, आर। सो ये था हमारा यहाँ पे डायग्राम जो जिसमें सारे कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स आ जाएंगे और क्या आ जाएंगे, पोलर कोऑर्डिनेट्स आ जाएंगे। कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स एक्स और वाई है और पोलर कोऑर्डिनेट्स क्या है हमारा, आर और थीटा है। ओके, सो यहाँ पे पॉइंट एक्स और वाई है, सो इसलिए यहाँ पे एक्स एक्सिस पे एक्स यूनिट डिस्टेंस है और हाइट जो है वो वाई है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका पी एम का डिस्टेंस वाई और इसका एंगल जो होगा वो क्या होगा, थीटा, और ओ पी का डिस्टेंस कितना है, आर है। सो यहाँ पे हम कंसीडर करते हैं let point P x comma y in the space या फिर plane, let P be the any point in the plane, या फिर ऐसे भी लिख सकते हो आप लोग। अब उसके बाद में यहाँ पे हम लोग लिखेंगे let length of O M is equals to x. O M का जो लेंथ है वो स्टूडेंट्स क्या है, एक्स है, और लेंथ ऑफ जो पी एम है वो हमारा क्या है, वाई है। Okay, length of O M जो है वो क्या है, एक्स है, और लेंथ ऑफ पी एम जो है वो क्या है, वाई है। और measure of angle, measure of angle X O P students क्या है, यहाँ पे थीटा है, और लेंथ ऑफ ओ पी जो है स्टूडेंट्स वो क्या है हमारा, आर है। ओके, सो अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो कॉस थीटा का फॉर्मूला यूज करो। कॉस थीटा जो होता है वो स्टूडेंट्स क्या होता है, adjacent upon, adjacent upon hypotenuse होता है। वो क्या होता है, एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस। सो हम लिखते हैं in triangle, in triangle P M O, in triangle P M O cos theta is equals to Cos theta is equals to adjacent, adjacent हमारा ओ एम है और हाइपोटेनियस स्टूडेंट्स क्या है, ओ पी है, तो ओ एम अपॉन क्या हो जाएगा, ओ पी हो जाएगा। सो ओ एम के लिए यहाँ पे जो डिस्टेंस है वो एक्स है और ओ पी के लिए क्या है, आर है। सो ये क्या हो जाएगा, कॉस थीटा। सो हम क्या लिखेंगे, x is equals to r cos theta, x is equals to r cos theta, okay. उसके बाद में जैसे हमने यहाँ पे x का कोऑर्डिनेट पॉइंट P में x का कोऑर्डिनेट हमने कैलकुलेट कर लिया, अब वैसे ही sin थीटा कैलकुलेट करो। इसमें देखो sin थीटा क्या हो जाएगा, sin theta is equals to opposite upon hypotenuse. Opposite हमारा पी एम है, थीटा के अपोजिट कौन है, पी एम है, और हाइपोटेनियस कौन है, ओ पी है। सो ये क्या हो जाएगा, P M upon O P. So sine theta is equals to P M के लिए, पी एम के लिए हमारा क्या है, वाई है, और ओ पी के लिए क्या है, आर है। सो यहाँ पे y is equals to r sine theta, y is equals to क्या मिल गया, r sin theta. तो देखेंगे अगर आप लोग तो ये जो x और y कोऑर्डिनेट मिला हमें, x is equals to r cos theta और y is equals to r sin theta. So हम यहाँ पे इसको इक्वल लिख सकते हैं, ये क्या हो जाएगा r cos theta और ये क्या हो जाएगा r sin theta. अगर आप देखेंगे तो जो हमने पॉइंट x और y लिखा था यहाँ पे, उसमें देखो राइट हैंड साइड में, मतलब ये जो x और y के लिए जो हमें यहाँ पे फॉर्मूला मिला r cos theta और r sin theta, r और थीटा जो है ये कौन है, पोलर कोऑर्डिनेट है। इसका मतलब जब हमें कार्टेशियन कोऑर्डिनेट कैलकुलेट करने के लिए आएगा तो हम हमेशा याद रखो पोलर कोऑर्डिनेट, एक कोऑर्डिनेट आप लोगों को दिया गया रहेगा। अब जैसे पोलर कोऑर्डिनेट दिया है और कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स फाइंड करना है, तो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट के लिए आप लोग हमेशा यही फॉर्मूला यूज करोगे। ये फॉर्मूला कब यूज करना है, जब हमें क्या फाइंड करना होगा, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स। क्या फाइंड करना होगा, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स, ओके, ठीक है। तो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स फाइंड करने के लिए स्टूडेंट्स हम ये फॉर्मूला यूज करेंगे। बट अब हमें अगर पोलर कोऑर्डिनेट्स फाइंड करना होगा तो पोलर कोऑर्डिनेट्स फाइंड करने के लिए हम क्या करेंगे ना, यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम यूज करेंगे, क्योंकि एक एंगल क्या है 90 डिग्री है। So in triangle, in triangle P M O by, by Pythagoras theorem हम लोग क्या लिख सकते हैं यहाँ पे students, by Pythagoras theorem hypotenuse square, hypotenuse हमारा ओपी है, सो ओपी का स्क्वायर हो जाएगा is equals to base square plus height का स्क्वायर ओके, सो OP जो है हमारा वो क्या है, आर है, तो OP के लिए हमारे पास आर है तो ये क्या हो जाएगा, आर स्क्वायर, और OM के लिए हमारे पास x है तो ये x का स्क्वायर हो जाएगा, और PM के लिए स्टूडेंट्स यहाँ पे y है, सो y का स्क्वायर हो जाएगा। बट हमें सिर्फ और सिर्फ क्या चाहिए, पोलर कोऑर्डिनेट, और पोलर कोऑर्डिनेट में मतलब कोऑर्डिनेट कैसा होता है, r होता है और थीटा, सो हमें r चाहिए सिर्फ, तो हम आर स्क्वायर है ना यहाँ पे, तो r क्या मिल जाएगा हमें, दोनों साइड स्क्वायर रूट निकाल लो, तो ये अंडर रूट क्या हो जाएगा, x square plus y square. Okay, so ये था हमारे पोलर कोऑर्डिनेट का आर कोऑर्डिनेट हो गया ये, ठीक है। अब अगर हमें थीटा कैलकुलेट करना है, सो थीटा के लिए हम लोग ऐसा ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन कंसीडर करेंगे जिसमें सिर्फ और सिर्फ क्या आने चाहिए, हमें कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स आने चाहिए। तो अगर आप साइन का फंक्शन देख रहे हो तो साइन के फंक्शन में यहाँ पे पोलर कोऑर्डिनेट भी आ जा रहा है, तो इसको हम कंसीडर नहीं करेंगे। मैंने क्या बताया आप लोगों को, हम ऐसा ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन कंसीडर करेंगे जिसमें सिर्फ और सिर्फ क्या आना चाहिए, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स आना चाहिए। इसमें भी देखो एक्स अपॉन आर, इसमें भी क्या आ जा रहा है, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स आ जा रहा है, सॉरी पोलर कोऑर्डिनेट्स आ जा रहा है, आर आ जा रहा है ना। इनके रेसिप्रोकल्स में भी क्या आ जाएगा, इसमें भी हमें पोलर कोऑर्डिनेट मिलेगा। हमें पोलर कोऑर्डिनेट निकालना है, सो इसलिए हम इसका फॉर्मूला नहीं यूज करेंगे। टैन और कॉट ऐसे दो ही ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस बचेंगे जिसमें हम लोग, जिससे हम लोग एंगल कैलकुलेट कर सकते हैं। सो हम लोग ना यहाँ पे टैन थीटा के लिए फॉर्मूला लिखते हैं। So tan theta is equals to, tan theta is equals to अगर आप देखेंगे तो अपोजिट अपॉन क्या होता है, एडजेसेंट होता है। So P M upon O M. So students यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, T sorry tan theta is equals to P M के लिए हमारे पास यहाँ पे वाई है और ओ एम के लिए हमारे पास क्या है, एक्स है। सो, जब थीटा का वैल्यू कैलकुलेट करना है तो थीटा इज इक्वल्स टू क्या बन जाएगा, टैन वो साइड जाएगा तो इनवर्स बन जाता है, tan inverse of y upon x. So ये थीटा का फॉर्मूला हो जाएगा। आप लोग ये यहाँ तक भी यूज कर सकते हो, tan theta is equals to y upon x. तो ये फॉर्मूला दोनों कब यूज करोगे, जब आप लोगों को पोलर कोऑर्डिनेट्स पूछा गया रहेगा। तो पोलर कोऑर्डिनेट्स के लिए क्या फॉर्मूला है, r is equals to under root x square plus y square और tan theta is equals to y upon x. और x के लिए क्या फॉर्मूला है, आर कॉस थीटा, और y के लिए क्या फॉर्मूला है, आर साइन थीटा। सो एक बार देख लीजिए आप लोग, ठीक है। सो उसके बाद में, उसके बाद में हम लोग देखते हैं इस पे बेस्ड सम्स जो कि हमारा 3.2 एक्सरसाइज में है। तो 3.2 एक्सरसाइज में 3.2 एक्सरसाइज में फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, find the Cartesian coordinates, find the Cartesian coordinates, find the Cartesian coordinates of the point whose polar coordinates are, whose polar coordinates are, ठीक है। सो हमें यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन में ना कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स का वैल्यू फाइंड करना है। सो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स अगर फाइंड करना है तो हमें वहाँ पे पोलर कोऑर्डिनेट्स पहले से ही गिवन होगा। सो फर्स्ट में अगर आप देखेंगे तो उसमें रूट टू है और पाई अपॉन फोर है, root two comma pi by four. So ये गिवन क्या है हमारा पोलर कोऑर्डिनेट है। तो पोलर कोऑर्डिनेट दिया गया है, तो पोलर कोऑर्डिनेट में जो फर्स्ट होता है वो आर होता है और जो सेकंड होता है वो क्या होता है, थीटा होता है। सो इसको हम इक्वल कंसिडर करेंगे। गिवन हमारा रूट टू है और पाई अपॉन फोर है, ये किसके इक्वल होगा, पोलर कोऑर्डिनेट में आर और थीटा के इक्वल हो जाएगा। सो स्टूडेंट्स हम यहाँ पे लिखेंगे r is equals to root two और theta is equals to pi upon four. Okay, theta is equals to pi upon four और इसके बाद में r is equals to root two. इसके पहले जो हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा relation between polar coordinates and Cartesian coordinate, उसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि जब हमें कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स का वैल्यू कैलकुलेट करना होगा तो x और y के लिए क्या पर्टिकुलर फॉर्मूला है। सो x के लिए फॉर्मूला है r cos theta, x is equals to r cos theta और y is equals to r sin theta है, ठीक है। तो x is equals to r cos theta और y is equals to r sin theta. तो यहाँ पे x के लिए क्या वैल्यू दिया गया है, root two, root two cos क्या हो जाएगा 45। तो देयरफॉर यहाँ पे x is equals to root two cos 45 कितना होता है one upon root two. So ये one upon root two, root two और रूट टू कैंसिल हो जाएगा तो x का वैल्यू क्या मिल जाएगा प्लस वन। ओके, सो यहाँ पे हमें कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स का x coordinate मिल गया। सेम वैसे ही y is equals to r कितना है यहाँ पे रूट टू है, रूट टू साइन ये कितना है 45, सो 45। तो y is equals to root two sine 45 जो होता है वो कितना होता है वन अपॉन रूट टू, यहाँ पे भी सेम वैसे ही, so one upon root two, root two root two students cancel हो जाएगा तो क्या बचेगा वन।
Okay, तो x is equals to 1 और y is equals to क्या मिल गया हमें 1। सो रूट टू और पाई अपॉन फोर जब दिया है तो हमें मतलब क्या दिया है, r और थीटा दिया है। तो r और थीटा गिवन जब होगा सो हम कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स के लिए क्या फॉर्मूला यूज करेंगे, x is equals to r cos theta और y is equals to r sin theta. So last में आप लोग स्टेटमेंट लिखिएगा, therefore Cartesian coordinates are, therefore Cartesian coordinates are क्या है यहाँ पे, x comma y है, जो कि किसके इक्वल है, वन कॉमा वन के। ओके, ये सम्स जो है ना स्टूडेंट्स 2 मार्क्स के लिए आता है, तो अच्छे से आप लोगों को सॉल्व करना है। इसका जो सेकंड सम है वो आप लोग खुद से ट्राई करिएगा, इजी है बहुत। थर्ड वन मैं सॉल्व करा रहा हूँ। थर्ड के लिए थ्री अपॉन फोर है और क्या है, थ्री पाई अपॉन फोर है। थ्री अपॉन फोर फिर three pi upon four, same वैसे ही यहाँ पे भी सॉल्व करना है। जो फर्स्ट वैल्यू होगा वो किसके लिए होगा, आर के लिए, और सेकंड वैल्यू किसके लिए होगा, थीटा के लिए। सो ये इक्वल होंगे आर और थीटा के। यहाँ पे मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ। सो इसके बाद में x के लिए हम फॉर्मूला यूज करते हैं, x is equals to क्या है, r cos theta. So r cos theta. अब उसके बाद में r के लिए यहाँ पे जो वैल्यू है वो कितना है, three upon four. So three upon four cos three pi upon four है। ओके, सो अब ये थ्री अपॉन फोर को हम वैसे ही रखेंगे कॉस। अब ये देखो ध्यान से कैसे करना है हमें, डिनोमिनेटर में यहाँ पे क्या है, 4 है, तो जैसा डिनोमिनेटर होगा ना एंगल न्यूमरेटर में भी वैसे ही करो। अब यहाँ पे 3 पाई है बट डिनोमिनेटर में क्या है, 4 है। सो हम क्या करेंगे, 3 को ना 4 के टर्म्स में कैसे लिख सकते हैं। अच्छा 4 में से अगर हम 1 माइनस कर देंगे तो क्या बचेगा, 3। तो हम 3 को 4 माइनस 1 लिख सकते हैं, तो 4 पाई माइनस क्या लिख सकते हैं, 1 पाई अपॉन क्या है, 4। मैंने क्या बताया आप लोगों को, जो डिनोमिनेटर होता है ना उसके टर्म में हमने किसको लिखा, न्यूमरेटर को। तो ये 4 है तो न्यूमरेटर में भी 4 चाहिए, तो 4 में क्या माइनस करेंगे कि 3 आ जाएगा 1। सो पाई के टर्म में है इसलिए 4 pi minus 1 pi. So students अब क्या हो जाएगा, three pi sorry three upon four cos वैसे ही रहेगा। अब देखो स्प्लिट कर दो दोनों को, 4 पाई अपॉन क्या आ जाएगा, 4 माइनस क्या हो जाएगा, पाई अपॉन 4। ओके, 4 और 4 कैंसिल हो जाएगा, तो थ्री अपॉन फोर कॉस क्या हो जाएगा, 180 माइनस 45, 180 माइनस क्या आ जाएगा, 45। और हमें पता है कि अगर 180 माइनस है ये मतलब कहाँ पे है, सेकंड क्वाड्रेंट में, और सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस क्या होता है, नेगेटिव होता है। सो ये क्या आ जाएगा, थ्री अपॉन फोर कॉस हमारा क्या होगा, नेगेटिव। कॉस ये एंगल नहीं कंसिडर किया जाता, तो क्या हो जाएगा कॉस 45। और हमें पता है स्टूडेंट्स कॉस 45 जो होता है वो क्या है यहाँ पे, minus one upon root two.
सो इसको सिंप्लीफाई करेंगे अगर आप लोग तो थ्री माइनस में minus three upon four root two आ जाएगा। ओके, सो ये किसका, x का कोऑर्डिनेट मिल गया हमें, ये हमारा क्या है, x का कोऑर्डिनेट। सेम वैसे ही आप लोग किसके लिए कैलकुलेट करोगे, y के लिए। So y is equals to r sine theta. So y is equals to students यहाँ पे थ्री अपॉन फोर आर है और साइन ये भी क्या है, थ्री पाई अपॉन फोर है। जैसे हमने कॉस के लिए एंगल यहाँ पे कन्वर्ट किया जो कि थ्री पाई अपॉन फोर किसके इक्वल मिला, pi minus pi upon four. So हम यहाँ पे डायरेक्ट लिखेंगे थ्री बाई फोर साइन, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, one eighty minus pi upon four. मैंने डायरेक्ट लिखा, हाँ, ये स्टेप से डायरेक्ट मैंने यहाँ पे लिख दिया। उसके बाद में साइन सेकेंड क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होता है तो इसलिए साइन आ जाएगा और ये क्या आएगा forty five. Sine forty five students यहाँ पे वन अपॉन रूट टू होता है तो one upon root two. So y का कोऑर्डिनेट स्टूडेंट क्या मिल जाएगा, three upon four root two. तो x के लिए हमें माइनस में मिला और y के लिए किसमें मिला, प्लस में। तो हम लोग लास्ट में स्टेटमेंट लिखेंगे, therefore Cartesian coordinates are x comma y. Statement आप लोग खुद लिख लीजिएगा, minus three upon four root two और plus three upon four root two. Okay, so ये था हमारा कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स कैसे हम कैलकुलेट करते हैं। इसमें एक लास्ट सम मैं आप लोगों को बता रहा हूँ जो इसका फोर्थ पार्ट है, वन अपॉन टू है और सेवन पाई अपॉन थ्री है। नेक्स्ट सम जो है उसमें देखो क्या दिया है, वन अपॉन टू और सेवन पाई अपॉन थ्री है, one upon two comma seven pi by three है। सो ये हमें पोलार कोऑर्डिनेट दिया गया है स्टूडेंट्स। पोलार कोऑर्डिनेट मतलब क्या है, आर और थीटा है। सो ये आर है और ये कौन है, थीटा है। सो हमने कंपेयर करके आर और थीटा की वैल्यू निकाल ली। अब उसके बाद में, उसके बाद में अब हमें क्या चाहिए, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स चाहिए। सो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स के लिए एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, r cos theta. So r का वैल्यू देखो क्या है, आर के लिए वन अपॉन टू है। सो हमने यहाँ पे वन अपॉन टू कॉस क्या लिखा, सेवन पाई अपॉन थ्री। मैं साथ में ही y के लिए भी सॉल्व करता हूँ। Y is equals to क्या होगा, r sine theta. So y is equals to r हमारा वन अपॉन टू है, साइन क्या है, सेवन पाई अपॉन थ्री है। ओके, क्या है यहाँ पे, सेवन पाई अपॉन थ्री है। अब उसके बाद में वन अपॉन टू हम वैसे ही रखते हैं, ठीक है, वन अपॉन टू हम वैसे ही रखते हैं। कॉस मैंने जैसे प्रीवियस वाले सम में बताया था आपको, जैसे यहाँ पे थ्री है तो न्यूमरेटर में भी किसमें कन्वर्ट करो, थ्री में कन्वर्ट करो। किसमें कन्वर्ट करना है हमें, थ्री में। तो हम क्या करते हैं ना, अब सेवन को हम थ्री के टर्म्स में कैसे लिख सकते हैं, तो थ्री के टर्म्स में इसको हम ऐसे लिखेंगे कि हम इसमें आ, इसको हम थ्री में फोर प्लस करेंगे तो क्या आ जाएगा, seven, three pi plus four pi upon three आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि थ्री और फोर कितना होगा, सेवन हो जाएगा। So one upon two Y के लिए भी हम वैसे ही सॉल्व करेंगे, स्प्लिट कर दो तो थ्री और थ्री कैंसिल हो जाएगा, तो क्या मिलेगा, one eighty plus four pi upon three मिल जाएगा। अच्छा ये वन एटी प्लस है, वन एटी प्लस मतलब कहाँ पे आ जाएगा, सेकेंड थर्ड क्वाड्रेंट में, और थर्ड क्वाड्रेंट में कॉस क्या होता है, नेगेटिव होता है। सो ये क्या आ जाएगा, one upon two cos minus में minus cos four pi upon three. अभी भी देख रहे हो यहाँ पे स्टैंडर्ड एंगल नहीं है, मतलब कैसे फोर पाई अपॉन थ्री है। तो हम क्या करते हैं, इसको वापस एक बार स्प्लिट कर देते हैं, minus one upon two cos four pi upon three है, तो फोर पाई को भी हम थ्री में कन्वर्ट करेंगे, तो फोर पाई को अगर आप थ्री में कन्वर्ट करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, three pi plus pi upon three. Okay, अब उसके बाद में थ्री थ्री को हम डिवाइड कर देंगे तो ये कैसा आ जाएगा, minus one by two minus one upon two cos, ये कितना हो जाएगा, pi plus pi by three. Third quadrant में कॉस पहले से ही क्या होता है, नेगेटिव होता है, सो नेगेटिव और नेगेटिव क्या हो जाएगा, positive. So plus one upon two cos कितना हो जाएगा, सिक्सटी डिग्री, और कॉस सिक्सटी डिग्री जो होता है वो कितना होता है यहाँ पे, one upon two. So one upon two into one upon two, ये कितना आ जाएगा, वन अपॉन फोर, ठीक है। आप लोग सेम वैसे ही किसके लिए सॉल्व करोगे, वाई के लिए। So y is equals to one upon two sine, अब देखो इसको हमने सेवन पाई अपॉन थ्री को हमने सॉल्व किया था तो वो हमें डायरेक्ट क्या मिला था, कॉस पाई बाय थ्री, तो वैसे ही इसके लिए क्या मिल जाएगा, साइन पाई बाय थ्री मिल जाएगा। तो therefore y is equals to one upon two, और साइन के टेबल में स्टूडेंट्स ये जो साइन सिक्सटी होता है वो कितना होता है, रूट थ्री अपॉन टू होता है। सो रूट थ्री अपॉन टू, तो आप सिंप्लीफाई करके इसको क्या लिख सकते हो, root three upon four. Okay, तो x के लिए हमें क्या मिल गया, प्लस वन अपॉन फोर, और y के लिए क्या मिल गया, plus root three upon four. So polar coordinates अगर गिवन होगा, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स कैलकुलेट करने के लिए हम ये मेथड यूज करेंगे। इसका जो नेक्स्ट सम है उसका ये अपोजिट है, मतलब क्वेश्चन नंबर टू में हमें इसका रिवर्स दिया है, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स गिवन है और पोलार कोऑर्डिनेट्स हमें पूछा गया है, ठीक है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन में सिर्फ और सिर्फ हमें क्या चेंज करना है यहाँ पे स्टेटमेंट में, क्वेश्चन नंबर टू में हमें क्या पूछा गया है, पोलार कोऑर्डिनेट पूछा गया है और गिवन हमारा क्या है, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स दिया है। Find the polar coordinates of the point whose Cartesian coordinates are. ठीक है, ये भी काफ़ी इजी है स्टूडेंट्स यहाँ पे, और ये भी टू मार्क्स के लिए आता है पेपर में। सो इसमें देखेंगे अगर फर्स्ट सम तो उसमें रूट टू और रूट टू है, root two comma root two है। हमें पोलार कोऑर्डिनेट्स कैलकुलेट करने के लिए ये देखना होता है कि एंगल कहाँ पे आ रहा है, ये जो पॉइंट है ये कौन से कोऑर्डिनेट में है, सॉरी uh, कौन से क्वाड्रेंट में है। तो रूट टू और रूट टू है हमारा यहाँ पे, तो रूट टू और रूट टू जो है ये दोनों भी देखोगे अगर पॉजिटिव है, सो पॉजिटिव कहाँ पे आता है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में आता है। तो जो थीटा होगा वो कहाँ पे लाई करेगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। सो यहाँ पे पहले हम मेंशन करेंगे theta lies in the first quadrant. Okay, theta जो है वो हमारा कहाँ पे है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में है। तो थीटा हमारा कहाँ है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। सो हम पहले आर के लिए फॉर्मूला लिखते हैं, r is equals to under root x square plus y square. R is equals to क्या फॉर्मूला होता है, under root x square plus y square. So values यहाँ पे सब्सटीट्यूट अगर हम करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, r is equals to under root x के लिए रूट टू है, रूट टू का स्क्वायर प्लस रूट टू का स्क्वायर। सो देयरफॉर यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, अंडर रूट रूट टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा, प्लस टू, और ये भी कितना हो जाएगा, plus two. So root two plus two is equals to four and square root of four is equals to two. So यहाँ पे हमें पोलार कोऑर्डिनेट का फर्स्ट वैल्यू मिल गया, आर इज इक्वल्स टू क्या है, यहाँ पे टू है। अब हम फर्स्ट क्वाड्रेंट में देखेंगे तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में क्या लाई कर रहा है, थीटा। सो जो एंगल होगा वो हमारा जीरो से लेके नाइन्टी के बीच में ही आना चाहिए। So students tan theta is equals to हमने देखा था फॉर्मूला क्या होता है, वाई अपॉन एक्स होता है। तो देयरफॉर हम लोग क्या लिखेंगे, tan theta is equals to y के लिए जो है वो रूट टू है और एक्स के लिए भी क्या है, रूट टू है। सो रूट टू और रूट टू हम कैंसिल कर देंगे तो देखो क्या हो जाएगा, tan theta is equals to plus one आ जाएगा। और हमें पता है कि tan के टेबल में वन कहाँ होता है, फोर्टी फाइव डिग्री पे। सो हम लोग वन को क्या लिखेंगे, tan forty five. So tan theta is equals to tan forty five. So अगर आप कंपेयर करेंगे, यहाँ पे ये जनरल सॉल्यूशन नहीं है, हमें सिर्फ और सिर्फ एंगल का वैल्यू चाहिए। सो थीटा का वैल्यू क्या मिल जाएगा, पाई अपॉन फोर।
ये ये भी काफ़ी इजी है स्टूडेंट्स यहाँ पे। जैसे हमें कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स पहले फाइंड करना था, यहाँ पे कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स गिवन है, सो यहाँ पे पोलर कोऑर्डिनेट का फॉर्मूला यूज करोगे। आर के लिए हम ये फॉर्मूला यूज करेंगे under root x square plus y square, और tan theta के लिए हम लोग y upon x use करेंगे। सो लास्ट में स्टेटमेंट लिखना नहीं भूलना आप लोग। Therefore polar coordinates are, therefore polar coordinates are r comma theta. R के लिए हमें क्या मिला, प्लस टू, और थीटा के लिए पाई अपॉन फोर। ओके, इसमें और एक दो सम सॉल्व कर लेते हैं। तो नेक्स्ट जो है वो zero comma one upon two है। जीरो कॉमा क्या है, वन अपॉन टू है। सो, अब ये जो पहले तो मैंने क्या बताया आप लोगों को, थीटा का वैल्यू जो है वो कौन से क्वाड्रेंट में आ रहा है पहले वो कैलकुलेट करना है हमें। बट ये जो, जो नेक्स्ट पॉइंट हमें दिया गया है ना उसमें ज़ीरो है और वन अपॉन टू है, ठीक है। तो ज़ीरो और वन अपॉन टू के लिए ये कोई क्वाड्रेंट में लाई नहीं करता है। Zero comma one upon two ये हमारा क्या है, एक्स और वाई है। ओके, तो ये जो एक्स कोऑर्डिनेट है यहाँ पे देखोगे अगर आप लोग तो ज़ीरो है। तो जब एक्स कोऑर्डिनेट अगर हमारा ज़ीरो है तो ये कौन से कौन से एक्सिस पे होगा ये। जब एक्स कोऑर्डिनेट अगर ज़ीरो है तो जो ये एंगल होगा वो कौन से एक्सिस पे होगा, वाई एक्सिस पे, क्योंकि यहाँ पे एक्स का जो कोऑर्डिनेट है वो क्या दिया गया है, ज़ीरो। सो हम लिखेंगे नेक्स्ट लाइन में theta lies on the y axis. कहाँ पे आ रहा है, वाई एक्सिस पे आ रहा है, ठीक है। तो अब पहले हम आर का वैल्यू कैलकुलेट कर लेते हैं। तो r is equals to क्या होता है, under root x square plus under root y square. So values put करो यहाँ पे, x के लिए ज़ीरो है तो ज़ीरो का स्क्वायर तो क्या आने वाला है, ज़ीरो आने वाला है, प्लस ये क्या होगा वन अपॉन टू का स्क्वायर। सो स्क्वायर और रूट कैंसिल कर दो तो वन अपॉन टू आ जाएगा। इजी है ये, ठीक है। तो r के लिए हमें क्या मिल गया, वन अपॉन टू, और थीटा जो है ना वो y axis पे है, कहाँ पे है वो, y axis पे। सो हम लिखते हैं नेक्स्ट में tan theta is equals to y upon x. y जो है स्टूडेंट्स यहाँ पे वन अपॉन टू है और x जो है वो ज़ीरो है। अच्छा ये बताओ अगर किसी के भी डिनोमिनेटर में अगर ज़ीरो होता है तो वो क्या आता है, not define आता है। वो क्या आता है, not define. और हमें पता है इन्फिनिटी जो होता है वो tan के टेबल में 90 डिग्री पे होता है। कहाँ पे होता है वो, 90 डिग्री पे। सो यहाँ पे हम लिखेंगे जो पहले आता है उसी को कंसीडर करोगे, tan theta is equals to tan 90 degree. तो थीटा का वैल्यू जो होगा स्टूडेंट्स वो कितना आ जाएगा, 90 डिग्री। ओके, सो थीटा हमारा 90 डिग्री है और इसके बाद में आर जो है वो कितना है, प्लस वन अपॉन टू है। उसके बाद में नेक्स्ट जो है वो माइनस में, मतलब वन माइनस रूट थ्री है, जो कि जो कि कहाँ पे लाई करेगा, फोर्थ क्वाड्रेंट में। वन दिया है और माइनस रूट थ्री दिया है, तो ये स्टूडेंट क्या हो जाएगा हमारा, x और y का पॉइंट हो जाएगा। X और y का ये पॉइंट हो गया। अब इसमें x जो दिया है वो प्लस वन है और y जो दिया है वो क्या है, माइनस रूट थ्री है। सो प्लस और माइनस कौन से क्वाड्रेंट में आता है, फोर्थ क्वाड्रेंट में। सो यहाँ पे हम स्टेटमेंट पहले लिखेंगे, theta lies in the fourth quadrant. Theta जो है हमारा वो कौन से क्वाड्रेंट में है, फोर्थ क्वाड्रेंट में है। अब फोर्थ क्वाड्रेंट में हमारा थीटा है, तो x के लिए यहाँ पे सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, वन है, और y के लिए क्या है, माइनस ऑफ रूट थ्री है। सो r का जो फॉर्मूला होगा, r के लिए फॉर्मूला क्या होता है, under root x square plus y square. R के लिए फॉर्मूला क्या है, under root x square plus y square. So r is equals to under root x के लिए प्लस वन है और y के लिए क्या है, माइनस रूट थ्री है। वन का square plus one minus root three का square plus three. So r is equals to under root four, जो कि हम लोग क्या लिख सकते हैं, प्लस टू। ओके, अब यहाँ पे जो हमारा थीटा है ना वो फोर्थ क्वाड्रेंट में है। सो फोर्थ क्वाड्रेंट में जाने के लिए हम 360 से माइनस करेंगे। So tan theta is equals to y upon x. So tan theta is equals to y के लिए क्या है, प्लस माइनस रूट थ्री है और x के लिए क्या है, प्लस वन है। सो स्टूडेंट्स यहाँ पे tan theta is equals to minus of root three. अब यहाँ पे माइनस कहाँ पे आता है, माइनस जो है वो हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट में है, क्योंकि यहाँ पे प्लस है और माइनस है। सो हम पहले ऐसे लिखेंगे इसको, tan theta is equals to minus sign वैसे ही रखो, और रूट थ्री कहाँ पे होता है, रूट थ्री जो है वो हमारा fourth quadrant sorry tan sixty पे होता है। तो tan हमने लिखा पाई अपॉन थ्री, बट हमें कहाँ पे जाना है, फोर्थ क्वाड्रेंट में, और फोर्थ क्वाड्रेंट में tan पहले से ही नेगेटिव होता है। सो यहाँ पे नेगेटिव और नेगेटिव जो होगा वो पॉजिटिव लिखेंगे हम लोग। Tan theta is equals to tan fourth quadrant में जाने के लिए 360 में थीटा माइनस कर दो, तो two pi minus pi by three. So tan theta is equals to tan cross multiply कर दो, तो थ्री इंटू टू सिक्स, सिक्स में से वन माइनस कर देंगे अगर आप लोग तो फाइव पाई अपॉन थ्री आ जाएगा। सो स्टूडेंट्स थीटा का वैल्यू क्या मिल जाएगा, फाइव पाई अपॉन थ्री। तो ये था इसका पोलर कोऑर्डिनेट आर और थीटा। सो होप सो आप लोगों को कार्टेशियन और पोलर कोऑर्डिनेट्स सब अच्छे से कॉन्सेप्ट समझा होगा। सो, आज के लिए यहाँ पे स्टॉप करते हैं, ठीक है। Thank you everyone.